Hello friends, welcome to only IAS Hindi. तो polity में क्लास ट्वेल्थ हम पढ़ रहे हैं और अब हम आज बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर टू, कांग्रेस के प्रभुत्व का दौर, है ना, the era of one party dominance. इसके पहले स्वतंत्र भारत में जो राजनीति है, ये वाला जो आपका बुक है वह स्टार्ट हुआ है और हमने सबसे पहले जाना कि जब देश आज़ाद हुआ था, जब देश स्वतंत्र हुआ था, उस वक्त कितने ज़्यादा डिफिकल्ट सर्कमटांसेस थे, कितनी कठिन परिस्थितियां थी, उतना आसान नहीं था उस समय संविधान सभा बनाना। संविधान सभा ने जिन मूल्यों को अपनाया उनको बाकी लोगों की भी कंसेंट, सहमति मिल जाए, इस चीज़ को लागू करा पाना इतना आसान नहीं था। कैसे हम तीन प्रमुख चुनौतियों से निपटे, हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती थी कि कैसे हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री बना पाएंगे, कैसे शेप देंगे इंडिया को डेमोक्रेटिक, और ये सारी व्यवस्थाएं जो है वह कैसे लागू हुई। तो लास्ट हमने देखा कि क्या-क्या चैलेंजेस थे और हमने उस चैलेंजेस से जो है वह ओवरकम हम कैसे हुए, है ना। राष्ट्र निर्माण की चुनौतियां रही, इंटीग्रेशन रहा प्रिंसली स्टेट का एक और मुख्य चुनौती थी हमारे सामने कि कैसे जो पाँच सौ पैंसठ देशी रास्ते थी हम उसको एक कर दें और एक अखंड भारत की परिकल्पना कर सकें। तो जब अब देश स्वतंत्र हुआ उसके बाद की चुनौतियों से हम निपटे, चैलेंजेस तो बाद में आए, पहले ही विभाजन हो गया और वो पार्टीशन इतना ज्यादा भयावह था, इतना ज्यादा भयावह था कि उसमें दस लाख से ज्यादा जो लोग हैं वह मारे गए थे, करोड़ों लोग उससे प्रभावित हुए, शरणार्थी बन गए, रातों रात अपने ही देश में विदेशी बन गए, रिफ्यूजीज बन गए। उनका जीवन, उनको रोटी मुहैया कराना, उनको शिक्षा, उनको सुरक्षा मुहैया कराना इतनी बड़ी मुसीबत थी। आप सोचिए कि आपके परिवार में दो मेहमान जो है, केवल दो लोग आ जाए और आप एक लंबे समय तक आपको उनके साथ रहना हो तो शायद मुश्किल हो जाए। ऐसे में करोड़ों लोग, और वो भी ऐसा नवोदित राष्ट्र भारत जो उस वक्त की कंडीशंस ऐसी थी जो खुद सक्षम नहीं था कि अपने अन्न का भरण पोषण जो है वह खुद कर पाए, उसमें डिपेंडेंट नहीं था, अनाज हम बाहर से मंगवा रहे थे। ऐसे में करोड़ों जो शरणार्थी बन चुके थे, अव्यवस्थाएं थी, उसको कैसे टैकल किया गया समय। तो अब देखो हम इसमें देखेंगे कि हमने इन चैलेंजेस से बड़ी कुशलतापूर्वक निपट लिया। सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो सूझबूझ थी, जिसे कि भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है, देश के एकीकरण इंटीग्रेशन में उनकी बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका थी। जो समझ के माना उसको समझ के, जो नहीं माना तो आपने देखा कि हैदराबाद के जो निजाम थे, ऑपरेशन पोलो जब हुआ, पुलिस कार्रवाई हुई, वह भारत संघ में विलय हो गया और बाकी ने सहमति से ही बाकी जो प्रिंसली स्टेट्स थे उनको कुछ रियायतें दे दी गई और उसके साथ ही वह भारत में शामिल हो गए, है ना। सो देखो आज हम बात करेंगे, अब हम समझने वाले एक दूसरे दौर को, हम उस चैलेंजेस से तो निपट गए, लेकिन अब हम देखेंगे era of one party dominance. ऐसा नहीं था कि शुरुआत से ही बहुत सारी पार्टीज थी। डेमोक्रेटिक की जो एक शर्त होती है कि आप अगर लोकतंत्रात्मक देश है तो उसकी एक जो सूरत दिखाई देती है कि उसमें मल्टी पार्टी हो और लोगों के पास राजनीतिक विकल्पों पर शुरुआत में ये विकल्प नहीं था, है ना। शुरुआत में ये विकल्प क्यों नहीं था? और अगर एक लंबे समय से देखो, पहले तीन जो आम चुनाव हुए, लोकसभा विधानसभा के जो चुनाव हुए, जो जनरल इलेक्शंस हुए, जो पाँच साल पर तय किए गए थे, पहला हुआ 1951-52, है ना। उसको हम एग्जैक्ट नहीं कह सकते क्योंकि इतनी कठिन प्रक्रिया थी। जानेंगे कि कैसे ये जो कठिन प्रक्रिया थी वह शुरू हुई जब केवल 15% लिटरेसी हो उस देश में चुनाव कराना एक बेहुदा नौटंकी से ज्यादा कुछ नहीं था, ऐसा आलोचकों ने कहा। कि अब हम देखते हैं एक तमाशा कि लोग कैसे लोकतंत्र स्थापित कर पाते हैं। और अगर मान लीजिए मुश्किल से ये करा भी लेते हैं चुनाव, कोई जीत भी गया तो कोई बड़ी बात नहीं है कि फिर से सैनिक शासन आ जाए या कोई दूसरा देश कब्जा कर ले। ऐसे पूरा विश्व जो है वो एक टकटकी लगाया हुआ था कि चलो आओ इस बेहूदी नौटंकी को देखते हैं। लेकिन वही बात होती है कि जब आप सफल हो जाते हैं तो लोगों का एटीट्यूड, लोगों का जो तरीका है वो बदल जाता है कि अरे मुझे तो पहले से पता था, तुम्हारी शक्ल पे लिखा था, तुम जब खड़े हुए थे मैंने देखा था कि तुम आईएएस जैसे लग रहे थे। बस वही टोंट मारा था पूरे विश्व ने कि शुरुआत में तो कहते हैं कि देखते हैं निरक्षर लोग जो है वे आखिर कैसे लोकतंत्र को स्थापित कर पाते हैं। और फिर उसके बाद जब हमने स्थापित कर लिया, जब पहले आम चुनाव हो गए, परिणाम घोषित हो गए, हमने सफलतापूर्वक एक हमारी असाधारण वह उपलब्धि थी, एक ग्रेट अचीवमेंट था, हमने पहली सरकार बना ली। पहली सरकार बनी, लोकसभा विधानसभा के सफलतापूर्वक चुनाव हुए, कांग्रेस का प्रभुत्व रहा, प्रथम पीएम बने हमारे जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, अब देखो विश्व की बातें बदल गई। कहा कि ये तो अनोखा ही काम था, है ना, ये तो अनोखा ही काम हुआ और इतने अच्छे तरीके से इतनी जटिल बात को भारत सुलझा लेगा, ये यकीन कर पाना मुश्किल था लोगों के लिए। तो देखेंगे इस तरह के स्टेटमेंट भी कैसे हुए। तो बेसिकली आज की जो क्लास है ना, इसमें हम ये जानेंगे कि शुरुआत के जो तीन चुनाव थे 1951, 52, 19, उसके बाद हम देखेंगे कि फिर जो दूसरे चुनाव थे और फिर जो तीसरे चुनाव थे, इन सभी के बीच में क्या-क्या गतिविधियां हुई, कौन-कौन सी जो पार्टी है वह आई। शुरुआत में विपक्षी दल इतना स्ट्रांग क्यों नहीं था, क्योंकि One Party Dominance था, तो विपक्ष कहाँ से लाएंगे। पहला विपक्ष आता है कम्युनिस्ट पार्टी, पहली सरकार बनती है। द्वितीय जो आम चुनाव हुए थे 1957 में केरला में बनती है कम्युनिस्ट पार्टी की, और ऐसे में कांग्रेस जो है अब क्या कर रही है, उसके खिलाफ मुक्ति संघर्ष छेड़ के तीन सौ छप्पन लगा के हटा देती है, और ये लोकतंत्र के लिए एक चैलेंज की तरह देखा जाता है कि ये गलत हुआ है ना। फिर उसके बाद हम दो तीन पार्टियों की बात करें, कम्युनिस्ट पार्टी है, स्वतंत्र पार्टी है, भारतीय जनसंघ पार्टी जिसे आप बीजेपी के नाम से जानते हैं, इसकी जड़ें कहाँ पर है, क्या क्या इनकी विचारधारा है, उस पर हम बात करेंगे। तो ये चैप्टर आपको समझ देगा कि शुरुआत की जो राजनीति, जो तीन हम चुनाव की बात करेंगे, उस समय का दौर आखिर इस भारत ने कैसा देखा है ना। तो देखो कुछ पॉइंट्स जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे फर्स्ट हम बात करेंगे कि पहले जो हमारे सामने चुनौती थी, लोकतंत्र को स्थापित करने की चुनौती, लोकतंत्र को स्थापित करने की चुनौती। अच्छा लगता है सुनने में कि डेमोक्रेटिक कंट्री है, पर ये उतना, ये अच्छा लगना सिर्फ पर्याप्त नहीं था, क्योंकि उससे कहीं ज़्यादा चैलेंजेस था, कहीं ज़्यादा चैलेंजेस था, है ना। सेकंड हम इसमें बात करेंगे, पहले जो तीन चुनाव थे उसमें कांग्रेस का प्रभुत्व। पहले तीन चुनाव में कांग्रेस का प्रभुत्व, पहले जो तीन चुनाव थे उसमें कांग्रेस का प्रभुत्व, ठीक है। और इसके बाद हम देखेंगे जब प्रभुत्व था तो उस डोमिनेंस का नेचर क्या था, कांग्रेस के प्रभुत्व की प्रकृति क्या थी, आखिर नेचर ऑफ डोमिनेंस जो है वह क्या था और क्यों था, है ना। सो प्रभुत्व की प्रकृति क्या थी इसको हम देखेंगे। नेक्स्ट हम इसमें बात करने वाले हैं कि विपक्षी पार्टियों का जो उद्भव है वह कैसे हुआ, ठीक है। जो विपक्ष है वह कैसे आया और शुरुआत में एक स्ट्रॉन्ग विपक्ष क्यों नहीं था, विपक्षी पार्टी का उद्भव, विपक्षी पार्टी का जो उद्भव है वह कैसे हुआ इसकी हम बात करेंगे, ठीक है। Emergence of opposition party. So so, सबसे पहले जो हमें बात करनी है, देखो ये चैप्टर बेसिकली लास्ट हमने देखा कि राष्ट्र निर्माण की चुनौतियां क्या थी और हमने उससे सफलतापूर्वक जो है वह निपट लिया था। और अब हमारे सामने जो महत्वपूर्ण चुनौती थी वो थी एक डेमोक्रेटिक एक जमीन तैयार करने की चुनौती कि कैसे अब हम इस देश को आगे लेकर जाएंगे और वो जो तरीका है वह लोकतांत्रिक होना चाहिए। हम जिन प्रैक्टिसेस को लागू करेंगे वो लोकतांत्रिक तरीके की होनी चाहिए, ये बात यहाँ पर थी, ठीक है। तो बस यही चुनाव, पहले जो चुनाव स्थापित किए गए थे वो इतना आसान नहीं था कि हमने पहले चुनाव करा लिए, और वो भी ऐसे देश में जो पहले से कई देसी रियासतें थी। आपने लास्ट हमने देखा कि ब्रिटिश प्रोविंसेस भी थी और प्रिंसली स्टेट्स भी थे, और कैसे ये जो पूरा इंटीग्रेशन है वह होता है। लेकिन पहली हमारे सामने चुनौती आती है लोकतंत्र को कायम करने की, है ना। और देखो बेसिकली इसमें होता क्या है कि लास्ट हमने देखा कि स्वतंत्र भारत का जो जन्म है बहुत ज्यादा कठिन परिस्थितियों में हुआ, और ऐसे में अब जब हम इन चुनौतियों से पार पा पाए तब हमारे सामने एक अगला प्रश्न खड़ा हो गया कि नेक्स्ट जो है वह अब हम क्या करेंगे, है ना। सो देखो चूंकि हमारी प्राथमिकता जो है वह क्या थी, हमारी पहली प्राथमिकता थी कि लोकतंत्र को तो हम अपनाएंगे लेकिन यहाँ पर राष्ट्रीय एकता, है ना। तो शुरुआत में लग रहा था कि ऐसा ना हो कि हम लोकतंत्र को अपना लें लेकिन हमारी राष्ट्रीय एकता जो है वह ना रहे, है ना। तो शुरुआत में अगर हमें भारत को एक रखना है तब हमें क्या करना था, जरूरत महसूस हो रही थी, ऐसे लोगों में मतभेद था कि अगर हमने लोकतंत्र को अपनाया ज्यादा लोगों को आप शक्ति सत्ता देंगे, और अगर ऐसे में पावर शेयरिंग हम इस तरीके से करेंगे तब क्या हो सकता है, हो सकता है कोई प्रिंसली स्टेट फिर से आ जाए, राजा महाराजा की नहीं ये तो मेरी सत्ता है, भारत संघ में विलय जो उसका हो चुका था हो सकता था मना कर दे कि नहीं अब हमें भी अलग राष्ट्र चाहिए। तो बहुत बहुत मुश्किल भरा दौर था उस समय। तो उस समय के जो हमारे नेता रहे, उस समय के जो हमारे फ्रीडम फाइटर के जो आगे नेता आए, उन सबकी लोक लोकप्रियता, उन सभी पर हमने ट्रस्ट किया। संविधान सभा में जो उन्होंने मूल्य रखे वो कहीं ना कहीं आम लोगों के ही मूल्य थे और कैसे उन चीज़ों को हमने अपनाया। सो देखो क्या हुआ था बेसिकली कि शुरुआत में लोकतंत्र स्थापित करना इसलिए एक चैलेंज था क्योंकि जो भी देश इस प्रक्रिया से गुजरे थे कि पहले वो ब्रिटेन के उपनिवेश थे या किसी भी कंट्री के गुलाम थे, मान लीजिए आज़ाद नहीं थे, इंडिपेंडेंट नहीं थे, तब ऐसे में जैसे ही वहां से उपनिवेश बाद से वो खुद आज़ाद होते हैं, लेकिन वो उस चीज़ को बांध के नहीं रख पाते हैं। जैसे हम पाकिस्तान का एग्जाम्पल देख लें कि पाकिस्तान ने 1947 14 अगस्त को अपना इंडिपेंडेंस डे मनाता है पाकिस्तान, हम 15 को मनाते हैं। तो फिर कैसे कौम के आधार पर विभाजन हुआ, धर्म के आधार पर विभाजन हुआ और उसके बाद खुद जो है फिर वह दो भागों में बढ़ गया, पूर्वी पाकिस्तान बांग्लादेश के नाम से स्वतंत्र हो गया। उतना कट्टर नहीं है जितना पाकिस्तान है। सो देखो क्या हुआ था कि अलोकतांत्रिक शासन व्यवस्था जो है वह कई जगह पर कायम हो जाती है, या तो वहां पे सैनिक शासन हो जाता है, या कोई एक दल जो है उसका डोमिनेंस हो जाता है, या फिर जो नेता रहे उनमें से कोई एक जो है वह एक निरंकुश, एक हिटलर बन के उभरता है। तो इस तरह की परिस्थितियां पैदा हो जाती थी। बहुत आसान नहीं था कि आप अलोकतांत्रिक तरीका अपना लो। तो हम भी यही सोच रहे थे कि राष्ट्रीय एकता प्राथमिकता तो ऐसा करते हैं कि हम कोई गैर लोकतांत्रिक तरीका अपना लें, बट मुश्किल यही खड़ी हो गई कि अगर हमने जो गैर लोकतांत्रिक तरीका अपनाया उसने अगर अपनी जड़ें जमा ली तो लोकतंत्र की तरफ शिफ्ट करना मुश्किल नहीं, नामुमकिन सा काम हो जाएगा। क्योंकि पूरी राजनीतिक व्यवस्था जिस तरह से ढली हुई है, जिस तरह से सिस्टम पूरा ढला हुआ है, आप उसको कैसे सडन चेंज कर दोगे? तो यहाँ पर चूंकि स्वतंत्रता संग्राम में हमने आजादी, हमने लोकतंत्र, हमने समानता अधिकारों की बात की थी, तो गैर लोकतांत्रिक तरीका अपनाना भी पॉसिबल नहीं था। फिर फिर जो देश के नेता थे, फिर उन्होंने सोचा कि चलो ठीक है, अगर हमारे सामने ये प्रॉब्लम है कि अगर अलोकतांत्रिक शासन के पांव जम गए तो लोकतंत्र को लाना मुश्किल हो जाएगा। तब ऐसे में हमारी जो प्रतिबद्धता थी हमने उसको अपनाया, है ना, हमारी जो प्रतिबद्धता थी लोकतंत्र को लेकर हमने उसको अपनाया। चलिए एक क्वेश्चन देखिए, नवोदित भारत में लोकतंत्र स्थापित करने के क्या चैलेंजेस थे? अलोकतांत्रिक व्यवस्था का खतरा, भारत की विविधता, साक्षरता का कम स्तर। क्या था इसमें? तो हमने देखा कि शुरुआत में हमारे सामने जो चैलेंज था वह लोकतंत्र का था, ठीक है। हमने अलोकतांत्रिक तरीका भी सोचा, लेकिन अलोकतांत्रिक तरीका अपने पैर जमा लेगा या ये तरीका जो है वह स्थायी हो जाएगा, इसका हमारे सामने क्या था, एक बहुत बड़ा खतरा था, है ना। तब हमने क्या किया कि स्वतंत्रता संग्राम के दौरान, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान हमने लोकतंत्र के प्रति जो प्रतिबद्धता अपनाई थी, हमने इसको चुना, है ना, कि अब कुछ भी हो जाए हम क्या करेंगे, एक तो हम पॉलिटिकल सिस्टम को अपना लेंगे।
क्योंकि पॉलिटिक्स जो है ये तो भाई जरूरी है, राजनीति जरूरी है, राजनीति नहीं होगी तो पूरे देश के लिए फैसला कौन होगा। लेकिन ये राजनीति जिस तरीके से चलेगी वो तरीका लोकतांत्रिक होगा और इस तरीके से हमने किसको अपना लिया बच्चों, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स को। किसको अपना लिया हमने, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स को अपना लिया। डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स जो है इसको अपना लिया, ठीक है। तो ये सारे जो चैलेंजेस थे तीनों विकल्प ही जो है वह सही है। आजकल यूपीएससी इस तरह से क्वेश्चन पूछने लगा है ना, अब आपको ऑप्शंस जो एलिमिनेशन का है वो खत्म कर दिया, कोई एक, कोई दो, कोई तीन या फिर कोई भी नहीं, इस तरीके से क्वेश्चंस आने लगे हैं। क्लियर? सो देखो चैलेंजेस ऑफ में हमने बात की कि हमने जिस तरीके को चुना वो क्या था। अब देखो पहला चुनाव कैसे हुआ था इसको हम समझते हैं। जो फर्स्ट जनरल इलेक्शन थे, अरे बहुत बड़ा अपने आप में अजूबा था ये पहला चुनाव कराना। पहला जो आम चुनाव था, आम चुनाव लोकसभा विधानसभा के चुनाव, जनरल इलेक्शन उसे कहते हैं ना। और हमारे यहाँ जो आम, हमने आम चुनाव का वर्ष तय किया था वो क्या था, अवधि पाँच वर्ष। अब देखो पहला आम चुनाव जो है होना तो 1950 में था, लेकिन क्या हुआ कि हमें 1950 के आसपास कराना था पर नहीं हो पाया, व्यवस्थाएं बनती गई, बिगड़ती गई, पॉसिबल नहीं हो पाया कि अब वोटिंग हम कहाँ कराएंगे, वो पोलिंग बूथ हम कहाँ बनाएंगे, है ना, कहाँ से काउंटिंग होगी, किस तरीका अपनाएंगे, हमारे पास इतने अधिकारी प्रशिक्षित नहीं है, कई लाख अधिकारी हमें चाहिए, उनको कैसे ट्रेनिंग मिलेगी, वो कैसे करवाएंगे, बहुत बड़ा काम है। आप सोचिए, आप खुद से एक सिस्टम बनाइए, दस लोगों के बीच में नहीं बना पाते हैं जल्दी से, अब लाखों लोगों के बीच में कैसे हम इस चीज़ को अपनाएं। तो पचास से लेके इक्यावन की अगर हम बात करें, ठीक है, और उसके बाद सोचते सोचते जो है वह बावन में चुनाव हुए। पहला आम चुनाव जनरली 1952 माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि ज़्यादातर जगह पर जो वोटिंग थी वह 1952 में हुई। तो इस तरीके से हुआ था हमारा पहला आम चुनाव। पहला आम चुनाव जो है बहुत मुश्किल था, ठीक है। अच्छा देखो, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास की बात करें, ये वो दिन है जब हमारे देश में जो संविधान सभा ने संविधान बनाया, संविधान पारित हुआ, इस दिन को हम संविधान दिवस के रूप में भी मनाते हैं, ठीक है। अब देखो अगर हम 26 जनवरी की बात करें, 26 जनवरी 1950 को हमारा जो संविधान है वह लागू होता है, ठीक है। और जब तक पहले आम चुनाव नहीं हुए थे तब तक आखिर देश में जो शासन प्रशासन है वह कैसे चल रहा था। तो इस समय बच्चों एक अंतरिम सरकार, इंटरिम जो गवर्नमेंट है वह बनी हुई थी, अंतरिम सरकार जो है वह शासन चला रही थी, ठीक है। अंतरिम सरकार द्वारा जो व्यवस्थाएं हैं इसको चलाया जा रहा था, शासन चला रही थी। देखो चुनाव आयोग का गठन होता है 1950 में। अगर हम चुनाव आयोग की बात करेंगे, निर्वाचन आयोग की बात करेंगे, तो चुनाव आयोग अलग से एक संस्था बनाई गई जो कि चुनाव कराए। तो चुनाव आयोग का गठन 1950 में होता है और अब इस पर दारोमदार था कि किस तरीके से ये पहला आम चुनाव जो है वह सफलतापूर्वक कराए, है ना। और हमारे पहले चुनाव आयुक्त थे सुकुमार सेन।
पहले चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। वर्तमान में कौन है? कमेंट करो, सुकुमार सेन थे। अब देखो चैलेंजेस क्या क्या थे हमारे सामने। आसान नहीं था ये जो चुनाव, मैंने आपको अवधियां बताई कि 50 से हम सोच रहे हैं इक्यावन व्यवस्थाएं कर रहे हैं, फेल हो रही है, इक्यावन बावन बावन में ज़्यादातर जगह पर जो वोटिंग है सो हुई। इस वजह से हम क्या कहते हैं कि 1952 के बेसिकली ये चुनाव थे, ठीक है। अब देखो दो तीन प्रॉब्लम्स, तो अब कैसे चुनाव कराएं, तो चुनाव क्षेत्रों का सीमांकन करना, कैसे जो आज हम कहते हैं कि निर्वाचन क्षेत्र हम क्या करते हैं, देश को चुनाव के उद्देश्य से कई भागों में हम बांट देते हैं। जैसे कि वर्तमान में अगर हम कहें तो लोकसभा के लिए हमने 543 इस तरह के क्षेत्र बनाए। लेकिन याद रखना कि शुरुआत में जब हमें इन चुनाव क्षेत्रों को, चुनाव क्षेत्रों का सीमांकन करना था, ये एक चैलेंज था कि चुनाव क्षेत्रों का जो सीमांकन है वह कैसे करें। अब दूसरा ये था कि जो हम वोटर लिस्ट है वह कैसे बनाएं, मतदाता सूची। अच्छा ये बताओ, ये देश आजाद हुआ था उस समय की बात हो रही है, अब यहाँ पे वोटिंग आयु क्या थी? अब जैसे ही मैंने आपसे कहा वोटर लिस्ट, आपके दिमाग में 18 साल आ गया होगा, पहले 21 साल थी ये आयु। कुछ लोगों ने तो उस वक्त 24 साल रिकमेंड किया था कि 24 साल होने चाहिए, वो लोकसभा में मतदान कर सकता है। लेकिन जब सिक्सटी फर्स्ट इकसठवां संविधान संशोधन हुआ, उस वक्त 21 वर्ष की जो आयु थी उसको 18 साल कर दिया। तो वोटर लिस्ट याद रखना कि शुरू में ये 21 वर्ष था, बाद में 18 वर्ष हुआ, बाद में 18 वर्ष जो है वह मतदाता की आयु तय कर दी गई इकसठवां संविधान संशोधन के समय पर। हमें बात करनी है 21 वर्ष के हिसाब से, ठीक है। तो देखो पहली मतदाता सूची में एक चैलेंज ये था, जब वोटर लिस्ट बन के आई तो 40 लाख लोगों के नाम नहीं थे, 40 लाख लोगों के नाम नहीं थे। अब नाम नहीं थे तो क्या लिखा था? लिखा था अला की बीवी फला की बेटी, है ना, नाम नहीं था, क्योंकि उस वक्त का जो समाज था वह ऐसा ही था कि ज्यादातर महिलाओं को या तो पिता या तो पति के नाम से जाना गया, और इसी वजह से 40 लाख जो वोटर्स थे उनके नाम ही नहीं थे। अब कैसे आप वोटिंग करवाओगे कि किसने वोट दिया, इसकी बीवी उसकी बेटी, इस तरीके से जो नाम है वह वोटर लिस्ट में दर्ज कराए गए। तो यहाँ पर देखो इस तरीके के हमारे पास चैलेंजेस थे, ठीक है, इस तरीके के चैलेंजेस थे। अब मैं कुछ फैक्ट और आपको बता देती हूँ, कुछ फैक्ट और हम देखते हैं इस वक्त के, है ना। तो देखो 19, चलिए खैर नेक्स्ट पे ही देख लेते हैं। अब देखो कुछ फैक्ट इंपॉर्टेंट कि इस समय की जो हालात हैं वह कैसे थे, कितने मतदाता थे, कितने करोड़, कितनी साक्षरता थी, ये सारी चीजें और हम जानते हैं। सबसे फर्स्ट देखो सेवनटीन, सेवनटीन सी आर, सत्रह करोड़ जो है मतदाता थे, ठीक है। इसके अलावा सेकंड है बत्तीस सौ विधायक और 489, 489 जो सांसद है इनका चुनाव कराया जाना था। इसके बाद देखो साक्षरता थी पंद्रह प्रतिशत। साक्षरता लिटरेसी रेट की बात करेंगे कितनी थी? केवल पंद्रह प्रतिशत। इसलिए तो बेहूदी नौटंकी कहा गया कि चलो देखते हैं निरक्षर लोगों की लोकतंत्र स्थापित करने की ये जो बेहूदी नौटंकी है और इतिहास का सबसे बड़ा जुआ इसको कहा गया था। पहला जो चुनाव है क्या कहा गया था इसको? इतिहास का सबसे बड़ा जुआ। ऐसे ही नहीं आज भारत की पूरे विश्व में वाहवाही होती है। इतिहास का सबसे बड़ा जुआ इसे कहा गया, ठीक है। इस तरह के कथन याद रखना है, मेंस आंसर राइटिंग में काम में आते हैं। और यहाँ पर तीन लाख से ज्यादा अधिकारी जो हैं वह चाहिए थे चुनाव कराने के लिए। इतने बड़े देश में क्या चाहिए थे? तीन लाख से ज्यादा कर्मचारी। अब इन कर्मचारियों को पहले तो इतने मिल जाए, अब इन्हें प्रशिक्षण भी देना होगा, अब इन्हें प्रशिक्षित भी करना होगा। तो इस तरीके के उस समय हमारे सामने चैलेंजेस आ रहे थे और कई बार ये डेट बदली गई, बट चुनाव जो है वह हो नहीं पाया। दो बार जो चुनाव है वह स्थगित हुआ, 1951 अक्टूबर, 1952 फेब, है ना। दो बार जो चुनाव है वह स्थगित हुआ, एक तो अक्टूबर 1951 और 1952 फेब। और ऐसे में हम देखेंगे कि 1952 में 1952 में फिर जो 50 परसेंट के आसपास वोटिंग कराई गई, इसमें सिक्स मंथ का जो टाइम है वह लग गया था, छः महीने का समय लग गया था 1952 में वोटिंग कराने की। आज जो हम वन मंथ में या फिर समटाइम्स कुछ वीक्स में करा लेते हैं, ये काम उस समय हमारे लिए सिक्स मंथ का काम था, ठीक है। और फिर बाद में छः महीने ज़रूर लगे, लेकिन फिर क्या हो गया, सक्सेसफुल हो गया चुनाव, सत्ता का हस्तांतरण उसी हिसाब से हुआ। कांग्रेस जो है उसका प्रभुत्व हुआ, ज़्यादातर लोकतंत्र, अगर हम लोकसभा की बात करेंगे और ज़्यादातर जो विधानसभाएं थी उन सभी में कांग्रेस के सरकार आती है, आराम से जो व्यवस्थाएं हैं वह चलने लगती हैं। सो देखो, अनपढ़ों की बेहुदी नौटंकी भी इसे कहा गया, क्योंकि साक्षरता मात्र पंद्रह प्रतिशत थी। तो एक और कथन जो इसमें कहा गया कि ये जो है वह अनपढ़ों की बेहुदी नौटंकी है, ठीक है, बेहुदी नौटंकी है, लाखों लोगों के मतदान की बेसिकली ये बेहुदी नौटंकी है, ऐसा इसको इस समय कहा गया, बिगेस्ट गैम्बल कहा गया, काफी सारे चीजें, ठीक है, क्लियर है। लेकिन जैसे ही हमारे देश में सफलतापूर्वक जब चुनाव हुए नाइनटीन, खैर ये तो 1952 से 1967 के दौर का मैप है, तो इस समय हम देखेंगे कि अब जो शुरुआत थी बच्चों जब हर जगह कांग्रेस आई, कांग्रेस का प्रभुत्व रहा, ठीक है, तो दो बार चुनाव कराने के बाद जब सफलतापूर्वक चुनाव हो गए, तब इसके बाद हिंदुस्तान टाइम्स ने ये लिखा कि अब हर जगह, हर यह बात अब हर जगह मानी जा रही है कि भारतीय जनता ने विश्व के इतिहास में लोकतंत्र के सबसे बड़े प्रयोग को बखूबी अंजाम दिया है ना। तो ये बात जो है वह कही गई और 1952 का आम चुनाव पूरे विश्व के लिए बेसिकली एक मील का पत्थर हो गया। अब हम पहले तीन चुनाव की बात कर लेते हैं और कांग्रेस के प्रभुत्व की बात करते हैं, ठीक है। पहले तीन चुनाव और कांग्रेस का प्रभुत्व। तो देखो ये रहा कांग्रेस का प्रभुत्व 1952 से लेके 1967 तक में। तो ये जितना भी आपको येलो पार्ट दिख रहा है ये सारा कांग्रेस का है। तो पूरा भारत ही देखो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है उसका प्रभुत्व इतना आखिर क्यों था? क्योंकि हम देखेंगे कि एक ही ऐसी पार्टी थी, इसको ये फर्स्ट अव्वल भी रही और ये इकलौती भी रही। तो इकलौता होने का फायदा इसको मिला क्योंकि कोई और एक ऐसी पार्टी नहीं थी जो कि संगठित हो, तो ये पार्टी सुसंगठित थी। प्लस इसमें जो नेता थे बेसिकली वह हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे जिनके लिए पूरा देश कहीं ना कहीं खड़ा हो चुका था। तब ऐसे में क्या हुआ कि हमने इनकी बात मानी, इन पर विश्वास था और इसलिए हमने हमेशा कांग्रेस को ही चुना। और सबसे अच्छी बात, सबसे एक हम ये कह सकते हैं कि एक पॉजिटिव जो मैनर रहा कांग्रेस के लिए, कोई और पार्टी था ही नहीं, कोई और था ही नहीं, तो फर्स्ट भी तुम हो लास्ट भी तुम हो, वही वाली बात हो गई है ना। तो कोई और इसमें नहीं था, कोई और इस वक्त जो पार्टी थी वह नहीं थी। तो देखो पहले तीन चुनाव में अगर हम ये देखें Congress dominance in first three elections, ठीक है, Congress dominance in the first three general elections, तो आखिर इसके रीजंस क्या रहे? आखिर इसके अगर हम रीजंस खोजेंगे, कारण क्या थे, तो पहला कारण जो निकल के सामने आया वो ये था कि स्वाधीनता संग्राम की विरासत इसके पास थी। स्वाधीनता जो संग्राम की विरासत इसके पास थी, है ना। विरासत में बेसिकली हम कह सकते हैं कि ये जो प्रभुत्व है विरासत में मिला। और ऐसा नहीं है कि ये केवल हमारे देश में ही था, बहुत सारे ऐसे देश हैं, चाहे हम चाइना की बात करें, कोरिया की बात करें, क्यूबा की बात करें, तो इन सभी के तो संविधान में बेसिकली लिखा है कि केवल एक ही पार्टी होगी। लेकिन हमारे यहाँ ये जो पार्टी डोमिनेंस रहा, इसका प्रभुत्व तो जानते हो क्या है? लोकतांत्रिक तरीके से बेसिकली वो पहले भी काम कर रही थी, तो हमारी व्यवस्था ऐसी हो गई थी कि हमने इसे प्रायोरिटी दी, हमने इसे डोमिनेंस करने दिया। तो स्वाधीन स्वाधीनता संग्राम की विरासत थी। दूसरी बात यह है कि जो करिश्माई नेता थे, करिश्माई नेता है ना, तो ये नेता बड़े लोकप्रिय थे, हमारा विश्वास था, और ये नेता जो है वह सब कांग्रेस से जुड़े हुए थे। बेसिकली जब से कांग्रेस का गठन हुआ, कांग्रेस की स्थापना 1885 में ए ओ ह्यूम ने की थी। शुरुआत में तो कहा जा रहा था कि सेफ्टी वॉल्व है, ये केवल सेफ्टी वॉल्व है जो कि आक्रोश को फटने से रोकेगा, लेकिन ऐसा वास्तव में नहीं था। उसके बाद से सुसंगठित तरीके से जो मांगे हैं स्वतंत्रता की, वह कांग्रेस करती रही और अब केवल पूरे भारत में एक ही जो पार्टी है वह दिखाई देती थी, कांग्रेस पार्टी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, है ना। आधुनिक कांग्रेस की बात नहीं कर रहे हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात कर रहे हैं। सो देखो बच्चों, पहले तीन चुनाव में प्रभुत्व इसलिए था क्योंकि स्वतंत्रता संग्राम की विरासत थी, संगठन पूरे देश में था, ठीक है, और सुसंगठित पार्टी थी, सब इसी से जुड़े हुए थे, सुसंगठित पार्टी थी, कोई और था ही नहीं, कोई और यहाँ पर था ही नहीं। और इसलिए जब पहला चुनाव हुआ तब इसने कितनी सीटें जीती? पहला चुनाव अभी हमने देखा कि कितना चुनाव होना था, 489 सीट पर चुनाव होना था और यहाँ पर इसको 364 जो सीट है वह मिलती है, 364 जो सीट है वह मिलती है, ठीक है, कांग्रेस को। कांग्रेस को 364 जो सीट है वह मिली थी, याद रखना। विधानसभा के चुनाव हुए तब भी आम चुनाव में अगर हम जनरल इलेक्शन की बात करें, जनरल इलेक्शन क्या होता है, लोकसभा और विधानसभा के चुनाव, है ना, जो कि पांच साल में होते हैं, इसे हम आम चुनाव कहते हैं, लोकसभा प्लस विधानसभा चुनाव। तो अब यहाँ पर ये तो लोकसभा की सीट्स की बात हो गई, बत्तीस सौ विधायक भी चुने जाने थे, विधानसभा की सीटें भी थी। तब हम ऐसे ऐसे में देखते हैं कि ज़्यादातर जो विधानसभाएं थी, ठीक है, विधानसभाओं मतलब राज्यों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी क्या था, कांग्रेस की ही सरकार आती है, कांग्रेस की सरकार आती है, क्लियर, कांग्रेस की ही सरकार यहाँ पर आती है। अब देखो पहला चुनाव हुआ था, जैसे कि हम फर्स्ट इलेक्शन की बात करेंगे तो ये 1952 कहते हैं, सेकंड की बात करें तो आपका 1957 और थर्ड जनरल इलेक्शन जो हुआ वह 1962 में हुआ, ठीक है। अब देखो कांग्रेस को बहुमत मिलता रहा, लेकिन 1957 में जब दूसरा इलेक्शन हुआ, 1957 में जब सेकंड चुनाव हुआ, दूसरा आम चुनाव हुआ, तब ऐसे में एक जगह पर क्या हुआ, कम्युनिस्ट सरकार बन गई। अब यहाँ पर कांग्रेस नहीं बल्कि क्या बनी, कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बनी। पहली बार ऐसा हुआ था कि कांग्रेस के सामने कोई दूसरी पार्टी जो है वह विधानसभा में थी, ठीक है। राज्य में किसी और की सरकार बनी 1957 और यहाँ पे सीएम बने जो सरकार जिन्होंने बनाई आगे नंबूदरीपाद। और ऐसे में अब देखो कांग्रेस ने क्या किया, ये पहला लोकतंत्र के लिए चुनौती थी कि क्या अगर दूसरी पार्टी का अस्तित्व राज्य में होता है तो तो जो केंद्र पर पार्टी है पूरे देश में जिसका प्रभुत्व है, क्या वो उसको हटाने की कोशिश करेगी, वो भी गलत तरीके से। तो देखो क्या हुआ, केरल में जब कम्युनिस्ट जीते 1957 की बात है, 126 में से 60 सीटें जो है वह मिली, ठीक है। और ऐसे में जो राज्यपाल थे उन्होंने विधायक दल के जो नेता थे ई एम एस नंबूदरीपाद, इन्हें सरकार बनाने का न्योता दिया। न्योता तो आपने दे दिया, पर उससे होता क्या है, अब देखो आगे क्या हुआ कि कांग्रेस पार्टी ने क्या किया कि जो निर्वाचित सरकार थी कम्युनिस्ट, उसके खिलाफ मुक्ति संघर्ष छेड़ दिया कि अब जो है इसको हटाया जाए और इसका जो शासन है वह अनकॉन्स्टिट्यूशनल, असंवैधानिक करार करके और आर्टिकल 356 लगा दिया। अनुच्छेद 356 का जो दुरुपयोग है, इसका पहली बार संभवतः जो प्रयोग है वो यही किया गया था। 1959 में 356 का प्रयोग किया और कम्युनिस्ट सरकार को बर्खास्त कर दिया। फिर आंदोलन हुए, बट अब उससे होता क्या है, सरकार तो वहां से हट गई। तो ये दूसरा आम चुनाव था, दूसरा आम चुनाव था जब किसी एक राज्य में कम्युनिस्ट की जीत होती है, लेकिन कांग्रेस के द्वारा क्या किया गया, 356 का प्रयोग किया गया। और बेसिकली आपातकाल पे ये जो आपातकाल लगा देना है ना, इसका जो आप आज भी देखते हैं कि बार-बार मान लीजिए कोई गवर्नर जो है वह इसकी सिफारिश कर सकता है राष्ट्रपति शासन लगाने की, है ना, सरकार को बर्खास्त करने की, अगर वह संविधान के हिसाब से नहीं चल रही है। ये विवादास्पद पहले से, आज से नहीं है, ये इसका पहली बार प्रयोग यहाँ हुआ था। अगर मान लीजिए आपातकाल को लेकर आप लिख रहे हैं मेंस आंसर, तब आप इसका यूज कर सकते हैं कि पहली बार इसका जो प्रयोग है वह कम्युनिस्ट गवर्नमेंट को हटाने के लिए किया गया था, जो 1957 में केरला में बनी। क्लियर है? तो हमने यहाँ पर तीन चुनाव की बात कर ली। अब देखो 1952 में याद रखना कि जो ये चुनाव हुए थे 1952 में 364 सीट कांग्रेस को मिली थी। और इसमें पता है आपको, अगर हम टोटल वोटिंग की बात करें तो 45% वोट जो है वह कांग्रेस को मिले, लेकिन लगभग 75% जो सीट है ये कांग्रेस को मिली। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हम लास्ट पढ़ चुके हैं F P T P system, first past the post system, और इस सिस्टम में जिसको ज़्यादा वोट मिलेंगे वो जीता होगा, है ना, वो, वो जीत जाएगा। ज़्यादा जिसको वोट मिलेंगे, सर्वाधिक वोट से जीत प्रणाली, first past the post system इसको कहा जाता है। इस सिस्टम की एक खास विशेषता यह है कि आपको वोट के अनुपात में सीटें नहीं मिलती, बल्कि आपको क्या है, वोट के अनुपात में सीटें नहीं मिलती, वोट के अनुपात से ज़्यादा या वोट के अनुपात से कम आपको जो सीट्स है वह मिल जाती है। So that is called FPTP, ठीक है। सो देखो यहाँ पर 45% वोट मिले और 75% के आसपास जो सीट है वह मिलती है। और यहाँ पे सेकंड नंबर पर हम देखेंगे कि सेकंड नंबर पर जो वोट मिले थे वो सोशलिस्ट पार्टी थी, ठीक है, सोशलिस्ट पार्टी थी जिसे कि 10% वोट और 3% के आसपास सीट मिली। तो ये एफपीटीपी सिस्टम था। अब देखो एक क्वेश्चन है, इसका आंसर बताओ जरा। क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस लंबे समय से एक सामाजिक और वैचारिक गठबंधन रही है, क्यों? इसने केंद्र के अन्य सभी रंगों के साथ क्रांतिकारी, रूढ़िवादी, उग्रवादी और नरमपंथियों को समायोजित किया।
कई समूहों हेतु यहाँ तक कि राजनीतिक दलों के लिए राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लेने के लिए एक मंच बन गई थी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आखिर जो है वह क्यों इसका इतना ज़्यादा हम ये कह सकते हैं कि एक सामाजिक और वैचारिक गठबंधन रही। देखो शुरुआत में कोई और पार्टी नहीं थी, केवल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ही था। तो अगर मान लीजिए दूसरी विचारधाराएं भी, चाहे हम साम्यवादी विचारधाराओं की बात करें, चाहे हम सोशलिस्ट विचारधाराओं की बात करें, ठीक है, जैसे कि हम कांग्रेस के दौर पढ़ते हैं ना, नरमपंथी गरमपंथी, तो सारे दौर जो है वे कांग्रेस के साथ ही थे। सभी तरह सबको पता था कि अगर हमें कहीं खो नहीं जाना है, अगर हमें भी पहचान चाहिए कि हम स्वतंत्रता संग्राम के लिए लड़ रहे हैं, तो उन्हें कांग्रेस के, कांग्रेस पार्टी के साथ ही, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ आकर ही लड़ना था। और ऐसे में सभी, शुरुआत में तो कहा जाता था कि ये पूंजीपतियों की पार्टी है, शुरुआत का दौर कांग्रेस का, जिसमें कि चाहे हम जमींदारों की बात करें, चाहे हम उच्च वर्ग की बात करें या शिक्षित मध्य वर्ग की बात करें, ये सभी इसमें शामिल थे। लेकिन समय के साथ साथ एक ज़्यादा जन आधार कांग्रेस को मिलता रहा और ऐसे में अगर मालिक थे तो मजदूर भी थे, मालिक अगर कांग्रेस का हिस्सा थे तो नौकर भी कांग्रेस का हिस्सा थे, और इस तरीके से इसका जनाधार बढ़ता रहा। ठीक है, क्लियर। अगर उद्योगपति थे तो मजदूर भी इसमें शामिल थे। तो इस तरीके से हर तरह के लोगों का बेसिकली एक था और इस वजह से हम कह सकते हैं कि एक सामाजिक और वैचारिक गठबंधन लंबे समय तक रही। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे। एक क्वेश्चन और देखो। शुरुआत में देखो क्वेश्चंस किस तरीके से आ सकते हैं। मान लीजिए कोई एक कथन, कोई एक स्टेटमेंट किसी का है, क्वेश्चन आ जाएगा कि ये स्टेटमेंट किसका है। ठीक है, अब देखो शुरुआत में अगर मान लीजिए जब हमें लोकतंत्र स्थापित करना था और उस वक्त हमने लोकतंत्र नहीं बल्कि हमने मान लीजिए अध्यक्षात्मक व्यवस्था को अपनाया होता है, जिस तरीके से आप देखते हैं, या फिर वन पार्टी रूल ही हम संविधान में लिख देते कि केवल कांग्रेस पार्टी ही रहेगी, तब इसके कितने नुकसान हो सकते थे। तो बेसिकली अगर हम प्रेसिडेंशियल रूल की बात करते हैं जो कि जैसे कि अमेरिका में, तो वहाँ पर व्यक्ति को महत्व, उस वो जो प्रेसिडेंट है वो बहुत पावरफुल है और ऐसे में नायक पूजा की संभावना ज़्यादा रहती है ना। तो देखो हिंदुस्तान की राजनीति में नायक पूजा जितनी बड़ी भूमिका अदा करता है उसकी तुलना दुनिया के किसी भी देश की राजनीति में मौजूदा नायक पूजा के भाव से नहीं की जा सकती। मतलब भारत में आप देखेंगे कि भारत में जो लोग हैं वह किस तरीके से, किस हद तक लोगों को सर पर बैठा लेते हैं। और यहाँ पर अब मतलब एक, एक भाव देखिए, भाव किस तरीके से जो है वह हमारा जुड़ जाता है। जैसे कि आपका क्रिकेटर से कितना भाव जुड़ जाता है कि अगर वो जीत गया तो फूलों की माला, वरना फिर उसका पुतला जला देंगे। लोगों के भाव, मतलब यहाँ पे आम्बेडकर के द्वारा ये कहा कि अगर हम नायक पूजा करते हम पतन की तरफ चले जाते, अगर हम नायक पूजा करते और हम केवल एक व्यक्ति को महत्व दे देते तो हिंदुस्तान में जो भाव है वह विश्व के किसी किसी देश में आपको नहीं मिलेगा, भले वहां पर एक ही व्यक्ति जो है वह टॉप पर हो। तो यहाँ पर लेकिन राजनीति में नायक पूजा का भाव पतन की ओर ले जाता है और ये रास्ता जो है तानाशाह की तरफ ले जाता है। जैसे कि अगर हम नेपोलियन की बात करते हैं कि वो क्रांति का पुत्र भी था और क्रांति हंता भी था, है ना, ऐसा कहा जाता है। मतलब हो सकता है जिससे आपने लोकतांत्रिक तरीके से चुना हो वो आगे जाकर डिक्टेटरशिप स्टैब्लिश कर ले। तो इस तरीके से ये जो स्टेटमेंट है, संविधान सभा में 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एक भाषण हुआ था, तब भीमराव अंबेडकर के ये स्टेटमेंट थे कि नायक पूजा जो हमारे यहाँ है वो शायद संभव था, किसी के यहाँ नहीं है। सो ये स्टेटमेंट किसका है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर का है। ठीक है, चलिए अब हम बात करेंगे कांग्रेस के प्रभुत्व की प्रकृति। लगभग आप उस क्वेश्चन में समझ चुके हैं कांग्रेस के प्रभुत्व की जो प्रकृति थी आखिर वह थी तो थी कैसी, है ना, और क्यों थी। तो हम देखते हैं कि एक पार्टी का जो उदाहरण है वह केवल हमारे देश में नहीं है, कई और देशों में भी है। जैसे कि अगर हम देखें चीन, क्यूबा और सीरिया, और यहाँ पर तो कॉन्स्टिट्यूशन में ही लिख दिया गया कि अब दूसरी पार्टी जो है वह नहीं आएगी, कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन कर दिया। लेकिन हमारे यहाँ अगर एक लंबे समय तक कांग्रेस पार्टी का दौर था, इसके पीछे कारण था और ये प्रभुत्व था लोकतांत्रिक परिस्थितियों का, है ना। तो भारत में अगर एक पार्टी रही तो इसके पीछे क्या थी, लोकतांत्रिक स्थितियां कुछ ऐसी थी कि उसका प्रभुत्व अपने आप कायम रहा। ऐसा नहीं था कि हमें पार्टी को बढ़ावा देना था, पर सब लोग वही थे, फ्रीडम फाइटर्स थे, सब थे, हमें विश्वास था, हमारे पास एक ही वह मंच था, है ना। तो इसलिए क्या हुआ, कोई और होड़ में था ही नहीं, वही चुनाव जीतती गई और आगे। और ऐसा नहीं था कि हमारे यहाँ फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नहीं हुए थे, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस थे, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस थे, लेकिन इसके बाद भी मुक्त और निष्पक्ष चुनाव, मुक्त और निष्पक्ष चुनाव हुए, लेकिन इसके बाद भी शुरू के तीन चुनाव तक, तीन चुनाव 1952, 1957, 1957, 1961, ठीक है, तक कांग्रेस का दौर रहा, तक जो है वह कांग्रेस का प्रभुत्व रहा, कांग्रेस का दौर रहा, ठीक है। तो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हुए, लेकिन अगर हमारे यहाँ कांग्रेस का डोमिनेंस था तो उसके पीछे रीज़न क्या था, उसके पीछे जो कारण था लोकतांत्रिक स्थितियाँ।
लोकतांत्रिक स्थितियां ऐसी थी, कांग्रेस की पॉपुलैरिटी ऐसी थी, नेता उसमें सारे शामिल थे, इसलिए वो जो है वह जीतती चली गई, ठीक है। अब देखो एक और कारण हम इसमें देख सकते हैं, जैसे कि आगे भी हमने देखा कि एक सुसंगठित पार्टी थी, सारे नेता हमारे यही थे, इसका प्रॉपर इसके पास प्लान था, सारे नेता थे, प्रॉपर प्लान था, विचारधारा थे कि हम देश को कैसे आगे लेकर जाएंगे। किसी और पार्टी के पास ना तो प्रोग्राम थे ना तो लोग थे, और वो इसके बराबरी क्या इसके दसवें हिस्से पर भी नहीं आ सकती थी। तो बेसिकली इसको अव्वल रहने का भी बेनिफिट मिला और इकलौता रहने का भी बेनिफिट, दूर दूर तक कोई था ही नहीं, तो अब ये फर्स्ट लास्ट यही रहेगा, है ना। तो बस उसी तरीके से हुआ। अब देखो कांग्रेस एक सामाजिक और वैचारिक गठबंधन इसलिए थी क्योंकि इसका एक बड़ा जनाधार था। अब देखो इसको जो फायदा मिला वो एक वैचारिक गठबंधन होने का भी मिला। वैचारिक गठबंधन, गठबंधन मतलब सभी साथ में थे, सभी तरह के विचार, तो चाहे समाजवादी हो, चाहे पूंजीपति हो, ठीक है, चाहे पूंजीवादी हो, चाहे साम्यवादी हो, सभी तरह के विचार इसी में शामिल थे और इस तरीके से इससे अलग होकर खुद के विचार रख पाना पॉसिबल नहीं था। एक वैचारिक गठबंधन था। शुरुआत में मानते हैं कि अग्रणी जातियां थी, ऊंचा मध्य वर्ग था, लेकिन बाद में इसका जो सामाजिक आधार है वह बहुत बड़ा हो चुका था। सामाजिक आधार जो है वह बड़ा हो चुका था, उच्च निम्न वर्ग सभी इसमें शामिल थे। तो वैचारिक गठबंधन के तौर पर इसका जो प्रभुत्व था वह लंबे समय तक शामिल था। और एक और जो इसका नेक्स्ट रीजन था वह ये था, इसकी प्रकृति की सहनशीलता। अब देखो सहनशीलता का मतलब क्या है, सहनशीलता व समझौता, इसका मतलब क्या है कि सभी तरह के विचार हैं, है ना, सभी तरह के विचार हैं, तो वो आपस में एडजस्ट हो जाते थे, उसके लिए अलग से पार्टी बनाने की ज़रूरत नहीं थी और ना उस समय ऐसा माहौल था। हम देखते हैं कि शुरुआत में विपक्ष उतना स्ट्रांग नहीं था क्योंकि विपक्ष में भी वो सम्मानजनक नेता थे, ठीक है, जो लोकतंत्र का सम्मान करते थे, जो सरकार का सम्मान करते थे, और ना ही विपक्ष के लिए ऐसा नहीं कि आज की तरह आप देखेंगे कि पक्ष विपक्ष वाले एक दूसरे को गालियां दे रहे हैं या फिर ये सब नहीं था पहले। तो शुरुआत में आप देखेंगे कि दोनों ही तरफ सम्मानजनक नेता थे और वो बेसिकली वैचारिक मतभेद जरूर था, लेकिन एक दूसरे के प्रति सम्मान का भाव था, इसलिए शुरुआत में विपक्षी दल जो है वह नहीं थे। आगे हमें यही पढ़ना है इमरजेंस ऑफ ऑपोजिशन। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि अलग-अलग विचारधाराएं थी, उसमें मतभेद था पर सुलह हो जाता था, और बेसिकली ये जो पूरा कालखंड था इसको कांग्रेस प्रणाली कहा जाता है। कांग्रेस प्रणाली क्या थी? अब आपसे समझ, अगर मान लीजिए आपसे क्वेश्चन आता है कांग्रेस प्रणाली, आपसे बन जाएगा क्या? कांग्रेस प्रणाली क्या थी? शुरुआत के वो तीन चुनाव को बता दीजिए, कांग्रेस का डोमिनेंस क्यों रहा, कुछ फैक्ट्स बता दीजिए, कितने परसेंट वोट थे, क्या साक्षरता थी, कितने लोगों ने वोट किया और आखिर इसका प्रभुत्व क्यों था, है ना, वो सारे रीजन। और ये दो कारण कि एक वैचारिक गठबंधन था, है ना, वैचारिक गठबंधन था, सभी तरह के यहाँ पर विचार थे, और दूसरा था एक तरीके से जो सहनशीलता और जो तालमेल था, इसकी वजह से एक संतुलन जो है वह बना रहा। ठीक है, चलो आओ कुछ पार्टियों की हम बात कर ले क्या? अब देखो यहाँ पर एक पार्टी का स्टेटमेंट दिया हुआ है और ये स्टेटमेंट आपको बताना है किस पार्टी का है। इस पार्टी के सामने मुख्य सवाल यह था कि देश को आज़ादी मिली, उसकी प्रकृति कैसी है, क्या हिंदुस्तान सचमुच आज़ाद है या ये आज़ादी झूठी है, है ना। तो ये आज़ादी कितनी सही है कितनी नहीं है, इसको लेकर किसके द्वारा ये कहा गया? Socialist party, communist party of India या Bharatiya Jansangh party? Answer is communist party of India. ठीक है, ये जो है इसका स्टेटमेंट था। अब देखो अगर हम कम्युनिस्ट पार्टी की बात करें, जब बोल्शेविक क्रांति होती है 1900 के बाद के दशक में, तब हम देखेंगे यानी 20वीं सदी की हम शुरुआत कह दें, तब साम्यवादी विचारधारा जो है, कम्युनिस्ट विचारधारा जो है वह आती है। और 1957 में पहली सरकार कहाँ पर बनाते हैं? ये केरल में। ठीक है, पहली सरकार कहाँ पर बनी? केरल में बनी। ई एम एस नंबूदरीपाद यहाँ पर सीएम बने, ई एम एस, ठीक है, यहाँ पे कौन बने? सीएम बने, मुख्यमंत्री बने, इन्होंने सरकार बनाई। सो साम्यवादी दल देखो इसकी जो शुरुआत मानी जाती है 1920 के दशक से, 1920 के दशक से बेसिकली जो शुरुआत है वह मानी जाती है। ठीक है, साथ ही देखो इसका मुख्य सवाल यही था कि आज़ादी कितनी सच्ची है, क्या जो हमें आज़ादी मिली वह सच्ची है या नहीं। और ये शुरुआत में ये जो क्रांति थी बेसिकली एक हिंसक क्रांति थी, है ना। फिर बाद में हम देखेंगे कि 1951 के बाद से इसने चुनाव में भाग लेना शुरू किया, 52 53 के आसपास से चुनाव में भाग लेना शुरू किया हिंसा के रास्ते को छोड़कर। तो ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की बात हो गई। ठीक है, आगे देखो कुछ और क्वेश्चंस भी हैं। एक क्वेश्चन है कि अगर हम ये देखें कि किस पार्टी के द्वारा किस तरह का एजेंडा अपनाया गया या क्या उसकी मेन टैगलाइन थी, टैगलाइन थी, सही सुमेलित को आपको चुनना है। एक देश एक संस्कृति, भारतीय जनसंघ, सरकार की अर्थव्यवस्था में कम हस्तक्षेप, स्वतंत्र पार्टी। अच्छा एक बात और जान लीजिए आप सभी कि अब जो रिवाइज्ड 2023 की NCERTs आ गई है ना, उसमें स्वतंत्र पार्टी जो है इसका हटा दिया है ऑप्शन। ठीक है, इसका जो ऑप्शन है वह हटा दिया है। ठीक इसी तरीके से हम चैप्टर थ्री में भी बात करेंगे तो जो योजना आयोग और जो पंचवर्षीय योजना है उसके भी कुछ पैराग्राफ्स हटा दिए गए हैं, कुछ टॉपिक्स हटा दिए गए हैं, उसके पीछे रीजन क्या है कल बताऊंगी, ठीक है, जब हम उसकी चर्चा करेंगे। तो एक देश एक संस्कृति, भारतीय जनसंघ, अर्थव्यवस्था में कम हस्तक्षेप, स्वतंत्र पार्टी, देश की समस्याओं का समाधान कम्युनिस्ट पार्टी, ये तो आप समझ ही गए हो कि ये तो सही है। समतावादी समाज की रचना सोशलिस्ट पार्टी। ठीक है, चलो इसको समझते हैं। अब देखो जब हम भारतीय जनसंघ पार्टी की बात करेंगे, भारतीय जनसंघ पार्टी 1951 श्यामा प्रसाद मुखर्जी, ठीक है, 1951।
1951 में हम देखेंगे श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा बेसिकली इसकी जो स्थापना है वह की गई थी और ये भारतीय जनसंघ के संस्थापक थे, ठीक है। भारतीय जनसंघ जो पार्टी इसके संस्थापक कौन थे? श्यामा प्रसाद मुखर्जी, ठीक है। स्वतंत्रता के बाद नेहरू के जो पहले अगर मंत्रिमंडल की बात करें तो उसमें जो है ये मंत्री भी शामिल थे, मंत्री बतौर शामिल थे, ठीक है। और यहाँ पर 1950 में पाकिस्तान से जो संबंध थे आर्थिक और बाकी सब, उनके चलते एक मतभेद था जिसकी वजह से उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। संविधान सभा के सदस्य भी थे, लोकसभा सदस्य भी थे। कश्मीर को स्वायत्तता देने के ये काफ़ी खिलाफ थे, है ना। कश्मीर को जो हमने स्वायत्तता दी थी उसके काफ़ी खिलाफ थे और एक प्रदर्शन जो ये कर रहे थे पुलिस गिरफ्त में इनकी जो मौत है वह हो गई थी हिरासत में ही। तो देखो बेसिकली कहीं ना कहीं अगर हम ये देखें तो भारतीय जनसंघ की जो जड़ें हैं, भारतीय जनसंघ की जो जड़ें हैं, जो आप राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ सुनते आरएसएस, है ना, और हिंदू महासभा में है बेसिकली, हिंदू महासभा में, है ना। तो एक देश एक संस्कृति और एक राष्ट्र का विचार रखा, एक देश एक संस्कृति एक राष्ट्र। देखो बेसिकली क्या था, समटाइम्स एक देश, देश की एकता अखंडता को बचाए रखने के लिए इस तरह की जो बातें, इस तरह के जो टैक्स है, इस तरह की नीतियाँ अपनाई जाती हैं। एक देश एक संस्कृति एक विचार होगा तो इससे जो है वह एकता बनी रहेगी, है ना। हिंदी को राजभाषा बनाने की जो मांग है वह की गई थी। हिंदी को राजभाषा बनाने की मांग किसके द्वारा की गई थी? भारतीय जनसंघ के द्वारा, जिसके संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे, ठीक है। दीनदयाल उपाध्याय जो है वह भी इसी से जुड़े हुए थे। अच्छा नेक्स्ट देखो, सेकंड अगर हम देखें, सरकार का अर्थव्यवस्था में कम हस्तक्षेप, स्वतंत्र पार्टी, ये बात सही है। स्वतंत्र पार्टी का ये मानना था कि जो सरकार है, है ना, स्वतंत्र पार्टी 1959 में अस्तित्व में आई थी और बेसिकली जैसे कि राजगोपालाचारी है, के एम रंगा है, ये जो लोग हैं वह मुख्य रूप से इस पार्टी से जुड़े रहे। स्वतंत्र पार्टी का मानना ये था कि बाजार और अर्थव्यवस्था को खुला छोड़ दो, सरकार जो है इसमें कम हस्तक्षेप करे, सरकार जो है वह क्या करे, इसमें कम हस्तक्षेप करे, ऐसा मानना था स्वतंत्र पार्टी का। अब कम्युनिस्ट पार्टी की बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं कि देश की समस्याओं का समाधान कैसे किया जाएगा और जो हमें आज़ादी मिली है क्या वे सभी वर्गों को मिली है, ये आज़ादी कितनी सच्ची है कितनी झूठी है, इस बात का विचार विमर्श कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। समतावादी समाज की रचना। अब देखो सोशलिस्ट पार्टी की जब हम बात करेंगे, समतावादी समाज, बेसिकली इसका आंसर ऑप्शन नंबर ई और सभी जो है वह इसमें सही लिखा हुआ है, ठीक है। देखो बच्चों, जब हम सोशलिस्ट पार्टी की मांग करेंगे, सोशलिस्ट पार्टी ने जो डिमांड की थी कि बेसिकली सभी का विकास वाली बात है ना, समतावादी समाज हो, ऊंच नीच ना हो, समतावादी समाज की बात आए, समानता, सभी को अधिकार, बहुत सारी ऐसी डिमांड थी जो कि समाजवादी जो समतावादी दल है इसकी थी। लेकिन आगे हम देखेंगे कि जब यही सेम एजेंडा जो है वह कांग्रेस ने अपना लिया, जब यही सेम एजेंडा कांग्रेस ने अपना लिया तो उसके बाद जो सोशलिस्ट पार्टी थी इसका अपना ये मुद्दा उठाना ही बेकार साबित हो गया। अब कांग्रेस ने कहा कि नहीं, हम भी समतावादी और जो समाज है उस पर बल देंगे, तब सोशलिस्ट पार्टी का ये जो एजेंडा है वह खत्म हो गया। ठीक है, क्यों इसकी महत्ता ही खत्म होगी कि अब आप कांग्रेस के विरोध में ये कह रहे थे, अब लेकिन जब विरोधी ही इसी बात को अपना ले कि ठीक है हम समतावादी समाज का निर्माण करेंगे, ऐसे में इसकी महत्ता खत्म हो गई। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की हम बात कर चुके। अच्छा, एक बात और देखो, उस समय के जो इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज थे उसके बारे में थोड़ा सा समझते हैं। जैसे कि हम मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर 1888 से लेकर 1958 का इनका जीवन काल था। स्वतंत्रता सेनानी थे, कांग्रेस के नेता थे और ये हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतिपादक थे। जैसे कि लास्ट हमने कहा था कि पार्टीशन के लिए एक जो चैलेंज था वह ये था कि सभी जो मुस्लिम वर्ग और मुस्लिम नेता थे वे नहीं चाहते थे कि अलग से जो पाकिस्तान है वह बने। इस जो टू नेशन थ्योरी था, टू नेशन थ्योरी क्या था कि भारत जो है वह किसी एक कौम का देश नहीं है, केवल हिंदू का देश नहीं बल्कि हिंदू और मुस्लिम दो कौमों, दो मजहब का देश है और इसलिए ये इन दोनों के लिए अलग-अलग स्वतंत्र जो राष्ट्र है वह बनना चाहिए। ये टू नेशन थ्योरी थी और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा इस टू नेशन थ्योरी को अपोज किया गया था, है ना, अपोज किया गया था। संविधान सभा के सदस्य थे और स्वतंत्र भारत में बने पहले मंत्रिमंडल में ये शिक्षा मंत्री थे। ये भी इम्पोर्टेंट है कि जो पहला मंत्रिमंडल बना था उस पे ये शिक्षा मंत्री थे। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट राजकुमारी अमृता कौर की बात करेंगे। गांधीवादी सिद्धांत अपनाने वाली थी ये, है ना, और ये ईसाई धर्म की थी, विरासत में माता से ईसाई धर्म मिला, संविधान सभा की सदस्य थी और पहले मंत्रिमंडल में ये स्वास्थ्य मंत्री थी। 1957 तक ये स्वास्थ्य मंत्री के पद पर थी। तो पहले शिक्षा मंत्री थे अबुल कलाम आजाद, राजकुमारी अमृता कौर। अगर देखो इस तरह का प्रश्न आता है कि पहले मंत्रिमंडल में कोई भी महिला मंत्री पद पर नहीं थी, गलत हो जाएगा, क्योंकि राजकुमारी अमृता कौर जो है ये हमारे पहले मंत्रिमंडल में, स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में आ, जो है वह शिक्षा स्वास्थ्य मंत्री थी, हेल्थ मिनिस्टर के पद पर थी, 1957 तक ये रही। ठीक है, अब देखो आचार्य नरेंद्र देव की बात करेंगे। आचार्य नरेंद्र देव जो है वह सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे। आज़ादी के बाद कई बार ये जेल भी गए, है ना, किसान आंदोलन में सक्रिय थे, बौद्ध धर्म के विद्वान थे और आज़ादी के बाद इन्होंने सोशलिस्ट पार्टी और बाद में प्रजा सोशलिस्ट जो पार्टी थी उसका नेतृत्व किया। तो सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? आचार्य नरेंद्र देव। ठीक है, ए के गोपालन कम्युनिस्ट केरल में कम्युनिस्ट नेता थे, ठीक है, और कांग्रेस कार्यकर्ता के रूप में शुरुआत में काम किया। 1939 में कम्युनिस्ट जो पार्टी इसमें शामिल हुए।
फिर कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जो मार्क्सवादी है इसमें शामिल हुए, ठीक है। चलिए भीमराव अंबेडकर जी की बात करें, नाइनटीन फिफ्टी, सॉरी, 1851 से लेकर 1956 जो है इनका जीवन काल था। जाति विरोधी आंदोलनों के नेता और दलितों को न्याय दिलाने के संघर्ष के अगुवा थे। बेसिकली देखो, जब हम जाति की बात करते हैं या दलितों की बात करते हैं तो गांधी वर्सेस अंबेडकर एक गांधी वर्सेस अंबेडकर एक डिबेट आता है जो आपके मेंस का भी हिस्सा है। क्योंकि गांधी चाहते थे कि स्वतंत्रता जो है ये पहले मिले, स्वतंत्रता जो है ये पहले मिले, क्योंकि जाति तो जाति पाति जो है, ठीक है, इसको हम बाद में सुलझा लेंगे क्योंकि ये जो है वह सेकंड है, क्योंकि ये घर की बात है। वहीं अंबेडकर चाहते थे कि नहीं, पहले सामाजिक समानता, पहले जाति, उसके बाद स्वतंत्रता। ये बात सुन इन्होंने कही है ना। अंबेडकर वो व्यक्ति थे जो तीनों गोलमेज सम्मेलन में जिन्होंने भाग लिया दलितों के प्रतिनिधि के रूप में, रिप्रेजेंटेटिव के रूप में, और आप देखेंगे कि जो पृथक निर्वाचन पद्धति है वह दलितों के लिए भी अपनाने की जो बात है वह तय हुई थी, लेकिन गांधी जी ने इसके लिए आमरण अनशन कर दिया था। फिर आप देखेंगे बाद में समझौता हुआ। सो, एक और आपको यहाँ पे याद रखना है कि जो इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी थी, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी थी, इसके संस्थापक थे यूपीएससी। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ लेता कि इस पार्टी की स्थापना किसने की थी और इसका मूल मंत्र जो है वह क्या था, है ना, मतलब मेन उद्देश्य, मेन ऑब्जेक्ट जो है वह क्या था। क्लियर है। आज़ादी के बाद नेहरू के पहले मंत्रिमंडल में ये कानून मंत्री थे और हिंदू कोड बिल के मुद्दे पर, हिंदू कोड बिल की अगर हम बात करेंगे, इस मुद्दे पर इन्होंने अपनी असहमति दर्ज कराते हुए इस्तीफा दे दिया था। ठीक है, बाद में हमें, हम सबको पता है कि इन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया। आगे देखो, दीनदयाल उपाध्याय 1916 से लेकर 68 समय काल था इनका, और ये राष्ट्रीय स्वयंसेवक जो संघ है इसके पूर्णकालिक कार्यकर्ता थे, भारतीय जनसंघ के संस्थापक थे ये, भारतीय जनसंघ, भारतीय जनसंघ के संस्थापक थे। ठीक है, चलिए, मानवतावादी, समग्र मानवतावादी सिद्धांत इन्होंने दिया, याद रखना इंपॉर्टेंट है। समग्र मानवतावादी सिद्धांत क्या कहता है ये सिद्धांत, कमेंट करके बताइएगा। आप इस सिद्धांत को एथिक्स में पढ़ते हैं पेपर फोर में। रफी अहमद किदवई 1894 से लेकर 1954, ठीक है, यूपी में कांग्रेस के नेता थे, प्रांतीय सरकार 1937 में मंत्री भी बने थे और स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में ये संचार मंत्री थे, खाद्य और कृषि मंत्री थे। ठीक है, क्लियर है। तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, जनसंघ और विपक्ष, ये सब बात हम कर चुके हैं। अब लास्ट हमारे लिए बचता है विपक्षी पार्टियों का उद्भव। विपक्षी पार्टियों का उद्भव, एमरजेंस ऑफ अपोजिशन पार्टी। देखो, शुरुआत में, शुरुआत का समय हमने देखा कि जो तीन चुनाव हुए कांग्रेस का ही दौर था, कोई और दूसरी पार्टी नहीं थी। तब ऐसे में और शुरुआत में सभी जो नेता हैं वह एक दूसरे का सम्मान करते थे, है ना। वो विचारधाराओं की लड़ाई वैसी नहीं थी जैसे कि आपको आज दिखाई देती है। देखो, दो बातें होती है, या तो विपक्ष का काम क्या होता है, विपक्ष का काम होगा कि सरकार की नीतियों की आलोचना करना, है ना। ये नहीं होता है कि मतलब जैसे कि आप देखेंगे समटाइम्स क्या होता है, केवल आपको आलोचना करना है या आपको कहने का अधिकार मिल गया इसलिए आप आलोचना कर रहे हो। सही तरीका क्या है कि अगर मान लीजिए आपका विरोधी पक्ष जो है वो भी सही बात करता है तब आप उसका समर्थन करें। तो विचारधाराओं की जो लड़ाई है, है ना, शुरुआत में विपक्षी दल कोई इतना स्ट्रांग नहीं था क्योंकि केवल एक One Party Dominance था। बाद में जैसे जैसे और दूसरी पार्टियों का उद्भव होने लगा, क्षेत्रीय पार्टियों का उद्भव होने लगा, है ना, तब जाके जो विपक्ष है वह स्ट्रांग हुआ। तो अब देखो कि हमने लास्ट देखा कि कांग्रेस के अलावा अन्य पार्टियों के कुछ नाम भी आए। बहुदलीय लोकतंत्र वाले अनेक देशों की तुलना में भारत में भी बहुविध और जीवंत विपक्षी पार्टियां थीं। 1952 की अगर हम बात करें तो कहीं पहले, अ, 1952 के पहले कई पार्टियां जो है वह बन चुकी थी और 1950 के दशक तक किसी न किसी विपक्षी पार्टी में, अ, गैर कांग्रेसी जो पार्टियां आज हैं उसकी जड़ें खोजी जा सकती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखो 1950 का जो दशक था वो विपक्षी दलों को इसमें प्रतिनिधित्व कहने भर का मतलब नाम मात्र का बहुत नॉमिनल सा मिला हुआ था कि केवल 2-3% सीट मिल गई, 1% सीट मिल गई, कहाँ कांग्रेस को 74-75% सीट मिल गई है। अब विपक्ष वहां पर कितना मजबूत होगा जब सभी एक ही बात को कहने वाले हो, एक ही विचारधारा को मानने वाले हो, तब ऐसे में अपोजिशन जो है कितना ही स्ट्रांग होगा। तब हम देखेंगे कि शुरुआत में ये जो अलग-अलग दल थे इनकी मौजूदगी जो है वह यही बताती थी कि हाँ बाकी बात जो पार्टी है उनका भी एग्जिस्टेंस है, उनका भी अस्तित्व, मतलब हमारा लोकतांत्रिक चरित्र है, केवल यही दिखाता था, बट मजबूत जो विपक्ष है वह नहीं था। ठीक है, सो देखो अगर हम विपक्ष की बात करें तो यहाँ पर बेसिकली विपक्षी दलों ने शासक दल पर अंकुश रखा। इन दलों में के कारण कांग्रेस पार्टी के अंदर जो शक्ति संतुलन है वह बदला। और शुरुआत के समय में अगर विपक्षी में विपक्ष वाला भाव नहीं था, उसके पीछे कारण था कि जैसे डॉक्टर अंबेडकर और श्यामा प्रसाद मुखर्जी जैसे विपक्षी दल नेता थे, और अगर हम नेहरू जी की बात करें तो वो बाकी सोशलिस्ट और अदर जो विचारधारा है विपक्षी दल थे उनको भी सरकार बनाने का, सरकार में आने का जो निमंत्रण है वह देते थे। तो शुरुआत में एक सम्मान का भाव था, शुरुआत में क्या था, एक सम्मान का भावना था, भाव, भावना थी, मरने मारने वाली बात नहीं थी, और इसलिए विपक्ष उतना स्ट्रांग नहीं था जितना कि बाद के दशक में स्ट्रांग हुआ। शुरुआत में नहीं था बिकॉज ऑफ एक ही पार्टी थी। ठीक है, तो याद रखना है कि शुरुआत में इतनी दलगत प्रतिस्पर्धा जो है वह नहीं थी। प्रश्नावली में देख लीजिएगा, आपको कुछ विकल्पों की जो बात है वह आपसे पूछी हुई है। तो ये था ये चैप्टर, उसमें एक दल का प्रभुत्व। बेसिकली अगर मैं आपको एक क्वेश्चन दे दूं कि जो शुरुआत, देखो एक तो आ सकता है कि कांग्रेस प्रणाली से आप क्या समझते हैं, इसकी क्या विशेषताएं रही है ना, कुछ प्रावधान आपने बता दिए कांग्रेस प्रणाली को लेकर, ये आपका एक मेंस का पूरा क्वेश्चन हो सकता है जो आगे आपसे पूछा जा सकता है। आप स्वतंत्रता के बाद अगर हम पहले तीन चुनाव की बात करें, उसके उसमें क्या राजनीति थी, कौन-कौन सी पार्टियां थी, उनकी क्या विचारधाराएं थी, ये भी आप समझ सकते हैं कि शुरुआती सालों में कौन-कौन सी पार्टियां थी, ठीक है। तीसरा, आप इसमें ये समझ सकते हैं कि भारत में पहले चुनाव कराना कितना मुश्किल भरा दौर था, क्या स्थितियां थी, आपके पास कुछ डेटा मिल जाएगा इससे आपको, ये आपका क्वेश्चन मेंस का बन जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा और भी जो आपने बाकी टॉपिक्स पढ़े कि शुरुआत में जो विपक्ष है वह उतना स्ट्रॉन्ग क्यों नहीं था, उसके भी कारण कुछ आप लिख सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की क्लास। अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, जिसमें कि हम बात करेंगे कि आखिर इन शुरुआती सालों में हमने नियोजित विकास की जो राजनीति है उसको कैसे अपनाया, नियोजित विकास की राजनीति को कैसे अपनाया, हमने अर्थव्यवस्था के लिए किन किन चीज़ों को चुना। तो सबसे पहले हमने राष्ट्र निर्माण के क्या क्या चैलेंजेस थे, कैसे हमने उनको दूर किया, उसकी बात की, है ना। सेकंड, हमने देखा कि शुरुआत में एक पार्टी का जो प्रभुत्व है कैसे रहा, शुरुआत के तीन चुनाव में क्या क्या उसके कारण रहे, उसकी प्रकृति क्या थी, विपक्षी पार्टी क्या थी। और अब हम बात करेंगे विकास की और नियोजित विकास की कि कैसे आखिर हमने आर्थिक विकास की जो बात है, लोकतंत्र के साथ साथ आर्थिक विकास कैसे हमने अपनाया, उसके लिए हमने कौन सी नीतियाँ अपनाई, किन नीतियों को हमने सहारा दिया। और अब हम सब कुछ पढ़ रहे हैं अपडेटेड NCERTs के अकॉर्डिंगली, तो जो टॉपिक्स अब नहीं हैं वो कहीं ना कहीं नेसेसरी भी नहीं थे, उतने ज़्यादा अनिवार्य नहीं थे। तो अब हम नेक्स्ट जो अपना क्लास है उसमें चर्चा करेंगे। Thank you, thank you so much.